Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूँ श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूँ masala egg curry. बिल्कुल Restaurant style में हम बनाने वाले हैं। ये spicy egg curry होने वाला है, इजी टू मेक है, बहुत ही क्विक एंड इजी रेसिपी है, झटपट से बनाकर आप तैयार कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स मैंने फोर एग्स लिए हैं, ऑलरेडी मैंने पहले से बॉईल कर लिया था, इसका जो स्किन है ऊपर का छिलका निकाल लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़े से मसाले, वन टीस्पून मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून इसमें जाएगा धनिया पाउडर, साथ में इसमें थोड़ा सा बिल्कुल हल्दी डालेंगे फॉर कलर, और साथ में इसमें वन टीस्पून से भी कम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। तो नमक हमें बाद में भी मसाले में ऐड करना है, तो उस हिसाब से मैंने नमक भी बिल्कुल थोड़ा सा ऐड किया है। ये बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देगा। और इसे मैंने अच्छे से कोट कर लिया है, सारे सूखे मसाले अंडे में कोट हो जाना चाहिए। अब मैंने लिया है वन फोर टेबल स्पून के बराबर इसमें ऑयल डाला है पैन में, और इसे बिल्कुल हाई फ्लेम पर हीट कर लेंगे और अंडे को इसमें डालेंगे और फ्राई कर लेना है। इसमें ऊपर में हल्का सा गोल्डन कलर आ जाएगा, इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है अंडे में। मसालेदार अंडे में अगर इस तरह से आप फ्राई करके बनाते हैं तो टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसे दो मिनट के लिए करीब हम चलाते हुए पका लेंगे और इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब सेम पैन में मैं डालूंगी दो टेबलस्पून के बराबर ऑयल ऐड करेंगे और इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून के बराबर जीरा ऐड करना है, साथ में लौंग काली मिर्च ऐड करना है, तेज पत्ता और दालचीनी ऐड करके थर्टी सेकेंड्स कुक करेंगे। तो थर्टी सेकेंड्स में ये अच्छे से थोड़ा सा गोल्डन हो चुका है जीरा। अब मैं इसमें डालूंगी दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया था। तो बिल्कुल फाइन चॉप करना चाहिए, तभी इसका टेस्ट अच्छा आता है और ग्रेवी में भी फ्लेवर अच्छा आएगा अगर बारीक चॉप करेंगे तो। अब मैं इसमें डालूंगी अदरक और लहसुन, एक इंच का टुकड़ा अदरक का लिया, उसे भी बारीक कट कर लिया, साथ में तीन से चार लहसुन की कलियाँ, उसे भी बारीक चॉप करके इसे हम सब एक साथ में भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी एक बोल के बराबर टोमेटो प्यूरे ऐड किया है, यानी टमाटर का जो पेस्ट है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने पीस लिया था। और मैंने इसमें डाला है एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च बारीक चॉप किया हुआ। इससे बहुत ही अच्छा जो ग्रेवी का फ्लेवर बिल्कुल इन्हेंस होता है, बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है। साथ में मैंने इसमें चार हरी मिर्च ऐड किया है, स्लिट किया हुआ, जैसे कि हम Spicy Egg curry बना रहे हैं। आप चाहे तो अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में इसमें मैंने डाले हैं मसाले, वन टेबल स्पून के बराबर धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून मिर्ची पाउडर और साथ में इसमें ऐड किया है वन फोर टेबल स्पून के बराबर हल्दी पाउडर। और अब मैं इसमें डालूंगी अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को अच्छे से पका लेना है जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। इसके बाद मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च वन टीस्पून के बराबर। इससे बहुत ही अच्छा सा कलर आता है। जो भी रेस्टोरेंट में आप खाते हैं उनके जो वेजिटेबल्स वगैरह के कलर बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, तो आप कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं, ये तीखा नहीं होता है। मैं डालूँगी वन टेबलस्पून के बराबर बारीक कटा हुआ ये कोरिएंडर है यानी धनिया पत्ता, और इसे भी हम एक मिनट के लिए भून लेंगे मसाले के साथ। इससे बहुत ही अच्छा जो धनिया पत्ता का फ्लेवर आ जाएगा आपकी सब्जी में। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून के बराबर नमक ऐड करना है। तो पहले भी हमने अंडे में नमक ऐड किया है, उस हिसाब से कम ही डालना है। और मैं इसमें डालूँगी जो फ्राई किए हुए जो अंडे हैं उसे ऐड कर लेते हैं। अब अंडे को अच्छे से कोट कर लेना है। और अब मैं इसमें डालूँगी पानी। तो पानी अपने हिसाब से भी आप डाल सकते हैं। मैं इसमें डालूँगी दो बोल के बराबर पानी ऐड करना है, क्योंकि अभी हमें इसे पकाना है। और थोड़ा सा हम स्लिट कर देंगे अंडे को, तो एक नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से हल्का सा कट लगा देना है, जिससे कि जो मसाले का फ्लेवर है वो आपके अंडे में भी आ जाएगा, अंदर में भी बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो इस तरह से मैं कट कर लूँगी। अब इसे ढककर पकने देते हैं एटलीस्ट फाइव मिनट्स के लिए। मीडियम फ्लेम पर मैंने कुक कर लिया है और आप देख सकते हो जो करी है वो भी थोड़ा सा थिक हो चुका है। और अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के सर्व कीजिए। गर्मा गर्म हमारा Restaurant style egg curry बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स इस तरह से बना के एक बार देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है। तो एंजॉय कीजिए मेरी रेसिपीज़ को, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह से कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए हैं तो।